नमस्ते and welcome back to my cooking blog. Diwali का फेस्टिवल इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि इसमें वैरायटी के नाश्ते बनाने और खाने को मिलते हैं। तो वैसे ही आज मैं शेयर कर रही हूँ महाराष्ट्र का स्पेशल भाकरवाड़ी, जिसे आप एक ही बार में एकदम परफेक्ट बना लेंगे अगर आप पहली बार में भी बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी के लगभग Maida लिया है और साथ ही तीन छोटे चम्मच besan का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहे तो एक कटोरी Maida एक कटोरी आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए ना तो पूरा मैदे से ही बनाएं। तो besan इसमें क्रिस्पीनेस के लिए है, अच्छे से टेस्ट के लिए है। थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके डाल देंगे और थोड़ा सा नमक, मतलब कि स्वाद के हिसाब से। इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मैदे के साथ में मिला लेंगे। अब यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदे के लिए एक चौथाई कटोरी Moyen लिया है। आप तेल से ही Moyen लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो Moyen का तो रेशियो ऐसा रहता है कि आटे में लड्डू जैसा बनने लग जाए, बस समझिए कि हमारा जो Moyen है आटे में एकदम परफेक्ट है, जैसे कि हम लोग मठरी वगैरह के लिए बनाते हैं। तो अगर आप कम Moyen रखेंगे ना तो शायद इसकी परतें खुल सकती हैं तेल में जाके। अगर आप ज़्यादा Moyen डाल देंगे तो ये क्रिस्पीनेस नहीं रह जाएगी, इसमें कुरकुरापन नहीं रह जाएगा, ये बहुत अजीब अजीब से लगेंगे। तो इसका देखिए इस तरीके से लड्डू बनने लग जाए, इसका मतलब कि हमारा जो Moyen है ना एकदम परफेक्ट है। अभी हम इससे ज़्यादा Moyen नहीं डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एकदम टाइट Dough लगा लेंगे, मतलब कि पतला Dough नहीं लगाना है, एकदम टाइट Dough लगाएंगे, क्योंकि जब हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे ना तभी हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अगर आपको लगता है कि पानी ज़्यादा चला गया तो आप इसमें थोड़ा सा Maida और ऐड कर सकते हैं और इसका एकदम इस तरीके से Dough बना करके तैयार कर सकते हैं। भाकरवाड़ी में वैसे बहुत कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो Dough है ना वही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। बस अब हम इसको टक कर देंगे और ढक करके रख देंगे, जितनी भी देर आप इसको ढक करके रखना चाहते हैं। तो तब तक हम इसका मसाला बना लेते हैं, जो कि है इसकी स्पेशलिटी, जो कि इसके बिना तो भाकरवाड़ी एकदम अधूरी है। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल, दो छोटा चम्मच साबुत धनिया, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ दो छोटा चम्मच नारियल का बुरादा। अगर आपके पास में नारियल का बुरादा नहीं है तो सूखा नारियल भी ऐड कर सकते हैं। इन सबको कुछ देर के लिए हम लो फ्लेम पर भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा रोस्ट करेंगे, जिससे कि इन सारे मसालों का मॉइस्चर निकल जाए। अच्छे से खुशबू आने लग जाएगी तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये जो मसाला है ना बहुत जल्दी से बनता है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी इसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी भी ज़्यादा आप लोगों के लिए बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी Maida लिया था, तो इस हिसाब से मैंने क्वांटिटी रखी है मसाले की। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करते हैं, मतलब थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च और स्वाद के हिसाब से नमक। जो कि हमारे मसाले थोड़े गर्म हैं तो जो सूखे मसाले हैं ना हम इनको ये साथ में इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, तो हमें इसको एक्स्ट्रा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम इसको एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
तो जब ये मसाले हल्के से ठंडे हो जाए ना, तभी आप ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करें। अब हम इसमें डालेंगे सबसे स्पेशल चीज़, एक से डेढ़ चम्मच चीनी। तो इसमें खट्टा मीठा चटपटा जो टेस्ट आता है ना, वो ऐसे ही आता है। तो इस मसाले को आप वैसे भी बना करके रख सकते हैं और भी मठरी में इसका इस्तेमाल हो सकता है। अब हम इसको अच्छे तरीके से बारीक पीस लेंगे सारे मसाले को। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी, क्योंकि मसाले जब भुन जाते हैं ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इनमें। और ये देखिए इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी है। तो हम इनको ग्राइंडर जार में ही रखने देंगे, साइड में रख देंगे। हमारा जो आटा है वो भी अच्छे से सेट हो गया है। तो मैंने बोला ना आप इसको 10, 15, 20, 25 मिनट रख सकते हैं आराम से सेट होने के लिए। इसको अच्छी तरीके से मसल लेंगे। और अब मैंने इसके तीन भागों में डिवाइड कर दिया है। तो जितनी छोटी बड़ी लोई आपको चाहिए उस हिसाब से आप लोइयाँ इसमें कट करके रख सकते हैं। और बाकी के जो Maida है ना, हम उसको ढक करके ही रख देंगे, जिससे कि Maida हमारा सूखे नहीं। तो ये देखिए टोटल दो कटोरी आटे में छः तरीके की लोइयाँ बनी हैं। अभी हम आगे और भी सारी लोइयाँ बना करके तैयार करेंगे। तो इनको एक बार अच्छे से गोल गोल कर लेंगे और चपटा रोटी की तरह कर लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं चाहिए। अगर आप प्लेटफॉर्म पे बना रहे हैं, मतलब ऐसे बेलन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो आप बड़ी सी रोटी भी बना सकते हैं। तो इसकी जो थिकनेस है ना, वो हमें थोड़ी सी पतली रखनी है। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, बस उस हिसाब से हमें इसकी थिकनेस रखनी है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं। और अगर आपको लगता है कि आटा बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है तो थोड़ा सा सूखा Maida आप इसमें स्प्रेड कर सकते हैं, जिससे आप आसानी से इसको बेल सकें। तो मुझे सूखा आटा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी, तो मैं इसको ऐसे ही बेल रही हूँ। और आप देखिए इसको इस वाले ओवल शेप में आप इसको कर सकते हैं। आप इसको राउंड शेप में भी बना सकते हैं, शेप का टेंशन मत लीजिए। तो हम इसको चाकू से इस तरीके से कट कर लेंगे, जिससे कि हम इसका स्क्वायर शेप बना सकें। तो मैंने तो अभी छोटी वाली आपको बनाकर दिखाई है, आप इससे बड़ी साइज़ की भी बना सकते हैं, जिससे कि आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो। तो ये देखिए स्क्वायर है। यहाँ पर मैंने लिए खट्टी मीठी चटनी इमली की, और अगर आपके पास में नहीं है तो आप बाज़ार वाली इमली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब जो चटनी आती है, नहीं तो घर पर भी बना सकते हैं। तो इसको अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेंगे और इसका जो ऊपर नीचे का भाग है ना, थोड़ा सा छोड़ देंगे, मतलब उसमें हम जो चटनी है अपनी नहीं स्प्रेड करेंगे, थोड़ा थोड़ा भाग हम छोड़ देंगे। अब हम जो मसाला हमने बना के रखा था, तो जितना हमने चटनी लगाया था ना, उस जगह पे हम मसाले को डाल देंगे। आप जितना भी मसाला इसमें भरना चाहते हैं भर सकते हैं, मतलब कि अच्छी तरीके से इसमें फिलिंग हो जाए। और ऊपर नीचे का भाग हम छोड़ देंगे। अब हम उसमें लगाएंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि हमारी जो लेयर्स हैं ना वो अच्छे से चिपक सके। उससे पहले हम बेलन से इसको हल्का सा प्रेस कर लेंगे, जिससे कि मसाला अच्छे से चिपक जाए।
अब हम इसमें पानी लगा लेंगे, जिससे कि हमारे जितने भी एजेस हैं ना अच्छे से चिपक सके, बाद में खुले नहीं। तो हम जब इसको पहली बार में मोड़ेंगे ना तो अच्छी तरीके से आप इसको टाइटली दबा दें। वैसे तो हमें इसकी सारी लेयर अच्छी तरीके से दबानी है, लेकिन जब हम पहली वाली टाइट करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली सारी लेयर हमारी टाइट टाइट जाने लग जाएंगी। तो बस इसको यहाँ पर रुक जाए, थोड़ा सा इसको और प्रेस करें, मतलब बढ़ा दें मैदे को, और अब हम इसको इस तरीके से दबा देंगे और एक ही साइड में हम इसको रोल कर लेंगे, एक ही साइड में इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे, जिससे कि सारी लेयर हमारे एक साथ चिपक जाए। और ये देखिए बहुत अच्छा रोल बन करके तैयार हो गया है। और अब हम इसको कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो आगे वाले पोर्शन जो हमने कट किया है उसको भी तल सकते हैं, नहीं तो साइड में रख सकते हैं। अब आप देखेंगे कितने अच्छे शेप बन करके तैयार हुए हैं। और आप जब इस तरीके से शेप कट करेंगे ना तो आपको खुद भी, मतलब जब कट करेंगे बहुत अच्छा लगेगा खाने और बनाने में, तो ये बहुत अच्छी रेसिपी लगती है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है मेरी तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe ज़रूर से कर दें और शेयर ज़रूर से कर देंगे, जिससे कि अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोगों के पास में जा सके। तो ये देखिए यहाँ पर हम इसके मीडियम साइज़ के पीसेस कट कर रहे हैं। आप ज़्यादा मोटे नहीं, ज़्यादा पतले नहीं, वैसे पीसेस कट करें। ये देखिए कितना प्यारा मसाले का एकदम वो आ रहा है ना टेक्सचर, मतलब लुक बहुत अच्छा लग रहा है। तब हम क्या करेंगे, आप चाहे तो इसको अंगूठे की सहायता से, नहीं तो ऐसे हथेली के बीच में रख के हल्का सा प्रेस कर दें। बहुत ज़्यादा नहीं प्रेस करना है, केवल हल्के हाथों से प्रेस कर दें, जिससे कि ये थोड़ी सी बढ़ जाएंगी और इनकी सारी लेयर्स है ना वो अच्छे से आपस में चिपक जाएंगी। तो इसी तरीके से हम अपनी सारी भाकरवाड़ी बना लेंगे। सारी तो नहीं, एक बार में आप दो घन बना सकते हैं, उनको सेक तल लें, फ्राई कर लें, उसके बाद आप दूसरा बनाएं, या फिर आपके घर में और ज़्यादा लोग हैं तो ये काम आप उनसे भी करवा सकते हैं। तो अब ये जो दूसरी वाली है ना, इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा बनाया है। चटनी लगा लेंगे, मसाला फैला देंगे और इसके जो ऊपर नीचे के एजेस हैं ना उसमें हम पानी लगा लेंगे और इनको अच्छी तरीके से रोल कर लेंगे। तो देखिए भाकरवाड़ी बनाना बहुत आसान है, बस थोड़ी चीज़ों का याद रखना पड़ता है कि इसका जो Dough है ना बस वो अच्छी तरीके से परफेक्ट लग जाए। थोड़ा सा टाइट लगाना है Dough को। मसाला तो सभी बना लेंगे, अच्छा सा आप टेस्ट कर लें। और ये देखिए इस तरीके से इनकी जितनी भी लेयर्स हैं ना इनको अच्छे तरीके से रोल कर लें, कट कर लें, जिससे कि हमारे जब हम तेल में इनको फ्राई करें तो वो फटे नहीं। तो ये देखिए अभी मैंने इतनी बना के रखी है, तो हम इतनों को अभी फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, नॉर्मल तेल में हम इनको फ्राई करेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल रखेंगे ना तो ये ऊपर से जलने लग जाएंगी, अंदर से मसाला बिल्कुल भी अच्छे से पकेगा नहीं। तो इनको लो फ्लेम पर आराम से पकने दें, बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं करना है। तो सारी एक बार में डाल देंगे, बहुत सारी एक बार में नहीं डालें, कढ़ाई का जितना साइज़ है सिर्फ उत-, उस हिसाब से आप डालें।
और तुरंत आपको टच नहीं करना है, इनको तेल में डालने के बाद दो मिनट पक जाने दें। जब ये हल्की सी टाइट हो जाएंगी ना, तब आप इनको उलट पलट लें और लो फ्लेम पर आप इनको सेक लें। तो जब इस तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर का कलर आ जाएगा ना, बस आप इस स्टेज पर इनको निकाल लें। बहुत ज़्यादा ओवर भी नहीं सेकेंगे, वरना तो ये काली काली दिखने लग जाएंगी। तो एकदम गोल्डन ब्राउन हमें इसको सेकना है, एकदम लो फ्लेम पर। तो टोटल इनको एक घन को सेकने में मुझे दस मिनट लगा था। तो आप इनको लो फ्लेम पर सेकने दें। और आपने यहाँ पर देखा ना कितनी अच्छी आवाज़ थी, एकदम कुरकुरी। तो ऐसी ही bhakarvari बनकर के तैयार हुई थी। और ये तोड़ कर भी मैं दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा यम्मी, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी बनी थी। तो आज इस दिवाली आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को हैप्पी दिवाली। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.